नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर व्यक्ति जीवन के अंदर उन्नत होना चाहता है, धनवान होना चाहता है, भाग्यशाली होना चाहता है, अपने भाग्य को चमकाना चाहता है। तो कुछ छोटे-छोटे उपाय हैं जो मैं बताने का प्रयास कर रहा हूं। उन कामों को अगर करेंगे तो निश्चित अपने जीवन के अंदर वो जो है रातों रात उनका भाग्य चमकेगा। सबसे पहला है नित्य प्रति गाय को गुड़ खिलाना। अगर नित्य प्रति नहीं खिला सकते हैं तो रविवार मंगलवार को जरूर खिलाएं। दूसरे नंबर पर सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी हथेली को जो है देखना चाहिए और उस समय पर बोलना चाहिए कि कराग्रे वसते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। तीसरे नंबर पर शुक्रवार के दिन जूते और चप्पल अगर खरीदनी है तो शुक्रवार के दिन खरीदिएगा, वो आपके भाग्य को चमकाने में सहायक होंगे। चौथे नंबर पर रात के समय घर में कपूर जलाना चाहिए और पूरी जगह कर पर घुमा करके और जो घर का सेंटर है वहाँ ला करके रख देना चाहिए। जब वो बुझ जाए तो उस पात्र को हटा देना चाहिए। पांचवें नंबर पर तुलसी का पौधा हर घर के अंदर होता है, तो तुलसी के पौधे के पास में देसी घी का, और अगर गाय का मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, तो देसी घी का, गाय का घी, उसका दीपक जो है जलाना चाहिए। ये हमारे भाग्य वृद्धि के अंदर बहुत सहायक होता है। छठे नंबर पर तिजोरी होती है आपकी, और तिजोरी के अंदर माँ लक्ष्मी के चरण वो जो हैं लाल कपड़े के अंदर और उनको लपेट करके और अपनी तिजोरी के अंदर आप रखिएगा तो उससे भी आपका भाग्य बहुत जल्दी चमकेगा, यानी धन की प्राप्ति आपको होगी। सातवां है पूजा घर के अंदर शंख रखना, और दक्षिणावर्ती शंख हो तो और भी बढ़िया है। शंख का बजाना ये जो है हमारे घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा को पैदा करता है। आठवां है दक्षिण दिशा के अंदर सर करके सोना, ये सबसे श्रेष्ठ उपाय है, क्योंकि दक्षिण में जब सर करके सोएंगे एक तो बीमार नहीं पड़ेंगे, धन का आगमन होगा और हम स्वस्थ रहेंगे।
नवा, सोने से पहले रसोई को एकदम क्लीन कर देना चाहिए, एकदम साफ कर देना चाहिए, जैसे मंदिर को साफ किया जाता है। कोई भी झूठा बर्तन, तवा, चिमटा या बचा हुआ आटा वहाँ पर नहीं होना चाहिए। और दसवां उपाय ये है कि गाय को आटे का चूरमा, गुड़ मिला हुआ, या फिर आटा जो सना हुआ आटा है उसी में गुड़ रख करके गाय को खिलाया करें, उससे भी आपका भाग्य बहुत जल्दी चमकेगा। ग्यारहवां है कि माँ लक्ष्मी की पूजा में शुक्रवार को जो है अनानास का फल चढ़ाना। अनानास जो इतना बड़ा फल होता है वो अनानास का फल आप चढ़ाइए तो उससे आपको बहुत जल्दी तरक्की मिलेगी। बारहवां है शनिवार के दिन कुत्ते को जो है घी लगा करके और रोटी खिलाई जाए तो इससे भी बहुत जल्दी भाग्य चमकेगा। तो इतने बहुत से उपाय होते हैं, लेकिन इतना ही उपाय आप कर लीजिएगा, आपको धन का अभाव नहीं रहेगा, घर के अंदर बरकत रहेंगी और आप धनवान होते चले जाएंगे। बाकी और कुछ जानकारियों की आवश्यकता है तो इन नंबरों के ऊपर संपर्क करें, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लें, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करें और आप जो भी कुछ अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं वो समाधान आप प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी website है www.shreevashist.com।